नमश्कार्ट जंडत की पुकार में आपका स्वागत है मनोश तिवारी ने डीटीसी और दिली जलबोड को लेकर अर्विन केजरिवाल को घेरा भाश्वर सांसद मनोश दिवारी ने एक बार फिर दिल्ली की अर्विन केजरिवाल की नित्रत्ववाली आम आदमी पार्टी सरकार पर हमला बोला है बूधवार को प्रेस कॉन्फरेंस आयुजितकर मनुश दिवारी ने DTC और दिली जलबोड को लेकर अर्विन केजरिवाल को घेरा उन्होंने कहा कि सरकार की हर बार CAG रिपोर्ट जारी होती है चार साल से CAG की और्डिट रिपोर्ट विधान सभा में टेबल ही नहीं हुई है केजरिवाल क्यों छपाना चाहते हैं इसका जवाब RTI से मिला है अर्विन केजरिवाल जी तुद्रिली के मुख्य मंतरी है वो कुछ मुद्रों के लेकर बुखलाए हुए वो क्यों बुखलाए हुए इस पात का आज पुलासा हमारे भाई पूर्वध्यक्ष दिली परदेश और सांसर मनुतिवाली जी अभी करने वाले हैं मेरे साथ मेरी साथी प्रवक्ता पुजा जी मौजूद है अब अब शाथी मेरे मित्र निरगाण बख्शी जी मौझूद है अलिए जी मेरे साथ है शुर्वध्यक्र जी वारे साथ है आं मैं निवेदन करूंगा सब्सक्राइब बताएं कि अर्विन केज्रिवाज जी के पुखलाट का कारण क्या है भाई मनुद जी धन्यवाद हरीज जी धन्यवाद हमारे सभी साथी मंचासिन और आज दिली की कि विद्वान मीडिया और इसके मार पर दिली को कुछ बाते बताने के लिए हम बैठे हैं आपको अभी थोड़े ही दिन पैदे 15 अगस्त की सुबह है जब कि रंगा फैराया जा रहा था चेहतरवी बार तो वहाँ पर ये चिंता बेखते गए की लाल किले की प्राचीर से कि देश की दो बड़ी चुनोती हैं कि एक भाई भती जावाद और एक दूसरी जो सबसे बड़ी चुनोती माना गया लाल किले की प्राचीर से भरश्टा चाप ब्रश्टा चार पर थोड़ी सी और भी बाते हुई नाम किसी का नहीं लिया गया मैं मीडिया के समझ ये बड़ी अंडरलाइन करना चाहता हूँ कि लाल किले की प्राचीर से देश की चिंता विक्त की गए ब्रश्टा चार पर 2014 से जब से देश की सरकार बदली है लगातार ब्रश्टा चार की जड़ों पर चोट करने की कोसिस हो रही है और उसी का एक सुपान है जहां पर देश के प्रणान मंत्री जी देश के लोगों को इस मुद्दे पर और भी ज़्यादा जगाना चाहते है ताकि ब्रश्टा चार उसी राप्चस को जड़ से खतम किया जड़ा लेकिन जैसे ही ब्रश्टा चार की बात हुई कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल का ऐसा लगा जैसे नीचे से उपर टकितम किसी विमारी ग्रस्ट व्यक्ति जब हिल जाता है ऐसी उनके स्थिति हो गए हमें बहुत आश्यरे है क्योंकि जो इंडिया अगेंस्ट करप्सन करता हुआ आया हो वो भृष्टाचार समक्त करने की बात पे स्वय मिल जाता हो यह बाते क्यों कर रहे हैं तो यह अनायास नहीं यह साथ ही हो इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है और वो रीजन आज में आप सब के सामने रखना चाहता हूँ आपको बताते हुए मुझे बहुत खुशी नहीं है बहुत तक्रीफ है आप सब जान करके हैरान होगे कि हर सरकार की प्रती वर्ष सीएजी रिपोर्ट जारी होती है सीएजी रिपोर्ट डिल्ली की भी हर साल जारी होती थी लेकिन आज मीडिया के थुरू हमारे दिल्ली वासियों को और देश में जोनों दिल्ली से मतलब रखते होंगे उनको जान करके आश्चर होगा कि पिछले चार साल से सीएजी की आउडिट रिपोर्ट टेबल ही नहीं की गए अगर आप सीएजी आउडिट रिपोर्ट नहीं लाते हैं चल्का के सामने विदान सवाबे नहीं लाते हैं तो पिर उसके बाद आप जितनी बाते करें सब गोल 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 घुमा रहे हैं कोई बात भी प्रमारिक नहीं है दिल्ली करजे में है या दिल्ली लाव में है दिल्ली का किस्की पेटमेंट का कितना नुकसान हुआ दिल्ली का कौन डिपार्टमेंट पर फाइदा ले रहा है डिल्ली के आम लोगों को जो यहां पर अक्सर यह समस्या होती है साफ पानी कैसे मिले, सब को पानी कैसे मिले गल्यों की सिती कैसे झिको, कुड़े का पाँड कैसे झीको यह सारी समस्याों के लिए जब एक जिज के अवरशकता पढ़ती है तो उसका नाम होता है हमारा बैलेंस सीड हम कहां कड़े हैं और ये सरकार क्या ये तो परिवार में वी एक त्रती को करना पड़ता है लेकिन दिल्ली सरकार ने पिछले चार वर्सों से CAG की ओडिट रिपोर्ट विधान सवा में टेबल नहीं किया मैं अर्विन केजरिवाल जिसमें बड़ी विनम्रता से पूछना चाहता हूं कि आप CAG ओडिट रिपोर्ट को क्यों चुपाना चाहते हैं सर आप जबाब नहीं देंगे लेकिन जबाब मुझे मिल गया है और आज जबाब आपके समझ में लेके आया हूं कि दिल्ली का एक लाखे क्यावन हजार पांसो चोसच करोड इस संख्या को एक बाद फिर से रिवाइश करता हूं एक लाखे क्यावन हजार करोड कह लीजिए लेकिन उसने भी ज्यादा एक लाखिप्यावन हजार पांसो चोसट करोन रुपए दिल्ली का कहाँ चला गया है इसका कोई अतापता ही नहीं है एक लाखिप्यावन हजार पांसो चोसट करोन रुपए अब आपके दिमाग में आएगा मनोज की वारी what is details of this thing अब मैं आपको details बताता हूँ और यह जो भी बात में कह रहा हूँ आपस यह सब हमारे पास RTI के अधार पे हैं हम कुछ भी बात हवावा में नहीं कहना चाहते हैं अभी कुछ दिन पहले हम किसी चैनल पर बहस में थे तो उनके प्रवक्ता उनके तरफ से जो बैठे थे संजे सिंग्जी वो जब जब बात हो दिल्ली से वो दुनिया भर में घूम आते हैं दिल्ली के मुझे पर बात नहीं करते हैं आप जब मैं जानकारी लेता हो तो क्या निकलता है कि हमारे दिल्ली की DTC दिल्ली ट्रांस्पोर्ट कॉर्पोरेशन जो 2013 के पहले लेकिन उस्ते पहले वह अच्छे मुनाफी में चलती थी दिल्ली ट्रांस्पोर्ट क्रपोरेशन सभी को अपनी सुविदा होती थी लेकिन जैसे ही आज DTC की इस्टिती क्या होई इनके अंतरगत 38,753 करोड का नुकसान इन्होंने 2019 तर दिखा दिया 2019 तर इन्होंने DTC में 38,753 करोड रुपे का नुकसान दिखा दिया लेकिन भैलेंसीट नहीं दिया बस बोल दिया नुकसान हो गया नुकसान कहा हुआ है कौन सी बस लाएं है तीन करोड की दिली में क्या 3500 बसों से लोगों को बस में बिठा सकते हैं महिलाओं को बस में बढ़ाएंगे परी बड़ा अच्छा है मैं सवादत करता हूं लेकिन क्या तीन करोड लोगों के सहर में 3500 बसों से कोई चल सकता है जिस दिन कोई तेवार होता है बस स्टोप पे मारा मारी और मीडिया में खबरे भी आती है लेकिन 38,753 करोड ये 2019 तक का है और 5,280 करोड का नुकसान मार्च 2020 तक ओन रिकॉर्ड है और 2021 और 222 का अभी इसमें नुकसान जुर्णा है मैं उसकी बात अभी नहीं कर रहा हूं जो 2020 का नुकसान है मैं तो सिर्फ कहता हूं कि 2020 तक 38,703 करोड और 580 करोड का बैलेंस जिट क्या है कैसे नुकसान हो अर्विन के जिवाज़ी ये तो बता दो दिल्ली को हम आठ साल के वे तो हम आठ साल में हर साल नरेंद्र मोदी जी ने में जिवे इसको इसाब दिया है हमने भी अपने संसदिय छितर में दिया है बैलेंस सीट का छुपाना ये अजपस्ट करता है कि आपने ये नुकसान निश्चित रुप से दिल्ली के लोगों की जवाब फूजी को कहीं न कहीं आप इसको ले गए है कहा ले गए है जो है विट्टे है दूसरा हमारा प्रस्ट है वो है दिल्ली जलबोर के इस्तिती को भी आप देख ली दिल्ली जलबोर जो दो हजार तेरा के पहले छे सव करोड का पैदा देता था आज दिल्ली करोड दिल्ली जलबोर के उपर जब हमने इसका आटियाई निकाला है तो आटियाई कहती है कि संतावन हजार आठ सो पन्चानवे करोड का लोन है दिल्ली जलबोर पे संतावन हचार आठ सो पन्चानवे करोड मत्लब इसको लंचंप 58,000 करोड हुआ लेकिन आज आज में बोलूगा क्योंकि मैं हवा में बाते नहीं करना हूं मैं आटियाई रिपूर्ट के अधार पे बात करना हूं अब सवाल होता है कि आपका अगर दिल्ली जलबोर जो 600 करोड का फाइदा देता था जिसके फ्लट डिपार्टमेंट कई जगा सड़के बनाती थी नाने ठीक करते थे चुचुचुटी गलियां बनते थी अंचेडी को जाता था सारा सारा डिस्टिडूशन चलता था अगर वो अचानक आपने का 57,845 करोड का लोन ले लिया तो लोन लेकर के क्या किया क्या दिल्ली में लोगों के धरों में पानी की पाइप चली गई सबके क्या दिल्ली के लोगों को टैंकर मापियां का सामना नहीं करना पड़ता क्या दिल्ली में अब टैंकर नहीं चलता क्या यमना जी का पानी साथ हो गया इन सारी चीजों में एक भी कारे नहीं हुआ लेकिन आप ने लगवग 58,000 करोड का लोन ले लिया तो ये लोन से किया क्या ये तब पता चलेगा जब आप बैलेंस चीट दोगे जब C.A.G. रिपोर्ट आएगी जिसको आप 4 साल से चुपाए होगे और इसमें एक और चिंता जनक बात है कि ये जो मैं बोल रहा हूँ 57,845 करोड का लोन ये तब की स्थिती है जब 2015-16 के बाद दिल्ली जलबूर का बैलेंस चीट ही नहीं बना है हम आप दिल्ली के रहत बनने वाले हैं अगर आप 15-16 संद्र के बाद बैलेंस चीट ही नहीं बनाएंगे तो क्या पता है आपने साथ हजार करोड लेकर के पंजाब के चुनाव लड़े आप जाके उत्रा घंड के चुनाव लड़े क्या किया हमें तो पता नहीं आप सब दिल्ली का कोई भी विक्ति सुनेगा कि कि दो हचार पंदरा सोला के बाद दिल्ली जल्बोर का बैलेंस एडी नहीं बना है। 22 चिट्छियां CAG ने लिखी है CAG चिंतित है 22 चिट्छियों का एक भी चिट्छि का जवाब बिल्ली सरकार ने अद्विंद के जिरिवाद गैग ने नहीं दिया और तीसरा यह एमाउंट जोड़ के हम देखते हैं पहला 38,753 करोड दूसरा 55,895 करोड यह इसका बैलेंसीट ही नहीं है मेरे दिल्ली के भाई बहें और तीसरा आप ने कहा था कि दिल्ली में अब बिजली हाप होगी पानी माप होगी कितने है था ना दो रहन के बाद तीव को समझने के लिए किसी एरिसर्ट इसक्रोड की जुरूद नहीं है पानी माप बिजली हाप ह कि या क्या है आप ने अर्बिन के दिवाज जी आपको जान करके आश्चरी होगा कि जो व्यक्ति बिजली कमपनियों के खिलाफ इनके पहले की सरकार उने अपने वज़न से ज़्यादा कागज लेके चलता था उस व्यक्ति ने बिजली कमपनियों को कितना फाइदा पहुचाया ये आपके सामनी आज में डिड़ा रख रहा हूँ आप कहते हैं बिजली हाफ होगे तो पहले से जिसका बज़ेट था जो भी लाता था होँ हाफ होना चाहिए था लेकिन हुआ क्या है कि आपने जो भी अलग अलग जनता की जेट से अलग अलग हेड में चार्जेज कलिक्ट किये हैं उनको क्या कभी आपने अद्विंद केज रिवाज जी दिली के सामें रखा कैसे कैसे आपके बिजली के बिल में चार्जे जाते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनके बिजली के बिल आते जो दुकानदार है, जो किसान है, जो व्यापाली है, जो कोई इंडुस्ट्री चलाता है, या जिसका 200 उनिट से उपर कभिलाता है। अपने चैनल भी कर सकते हैं, अपने अख़बार में कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी टैक्स, 2015 से 2021 तक में 5222 करोण इन्हों ने दिली की जन्ता से वसूला है, अपैक चार्जेज, APAC, इसके तहट 3900 करोण रुप्या वसूला है, पीच्ट चार्जेज, जिसको ले करके बहुत हतामा हुए, बहुत लोग सणकों पे आए, उसके तहर 16233 करोण रुप्या इन्हों ने वसूला है दिली की जन्ता से, और सबसीडी के आधार पे, इन्होंने सबसीडी 12408 करोण, इस हेड में इन्होंने दिली की जन्ता से लिया है, और ये टोटल होता है, 49636 करोण, दिया किसको जाता है, बिजली कमपनियों को, मेरा ये डाउट है, मेरा ये प्रुष्ण है, कि कि इतना पैसा बिजली कमपनियों को जो दिया है, वो सिर्फ दिखावा है, पीछे का खेल वैसा ही है, जैसा इन्होंने एक साइस पॉलिसी में किया है, और इस इमाउंट को आप 55,564 करोड और ये सिर्फ तीन दिपार्टमेंट की जानकाली लेकर के आजाब के सामने आया हो, जिली की जनता को जितनी तकलीपे हैं, वो गलियों में जाने से पता चल जाते हैं, अगर में गलीप में अगर भार्ती जनता पार्टी का बड़ा सा टोपी पहिंके न जाओ, तो लोग हमें अर्विन केजरिवाल का साथी समझ के कूट भी सकते हैं, क्योंकि उन लोग को पानी को लेकर के बड़ी परसानी हो रखती है, महिलाए ऐसे तूटती है, उनको बताना पड़ता है, भेहिंजी हम अर्विन केजरिवाल वाले नहीं, तो तीकि आप जनता को तो बाद अब हम को समझ में आता है, कि बरस्ता चार नाम सुन्ते ही अर्विन केजरिवाल जी को गुस्ता क्यों आता है। हो तब उनको पुरक नहीं पड़ता लेकिन जैसे ही एक अच्छे मंच से कहा गया कि हम ब्रश्टाचार को दूर करना चाहते हैं उनको लगता ही नहीं को कहा जा रहे यहीं है तो ऐसी स्थिती में ये सारी जुडों का जवाव अर्विन के जरिवाजी आपको देना है अगर आप नहीं देंगे अगले तीन दिन में जवाव हुआ तो जिस प्रकार से हम एक साइस पॉलिसी के खिलाब गए जिस प्रकार से हम कमरों में हुए ब्रस्टाचार के उपर हम गए हैं लोका इप्तमों हो दैने मागा है जानकारी हम ऐसे ही इसी आधार पे हम और संस्थाओं के पास जाएंगे और मैं CAG की जो CAG से मैं प्राखना करना चाहता हूँ मुझे पता चला है कि CAG कुछ सोध करने वाली है तो मैं CAG से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इनकी फॉरेंसिक जाच करें मैं आज के इस PC में CAG से रिक्वेस्ट करता हूँ मान ये LG से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसकी इन सारे हुद्दों की फॉरेंसिक ओडिट होनी चाहिए और मुझे आज यहां आने से पहले ही एक सब के पता चला है जो मुझे बहुत चिंदित कर दिया है कि आम आदमी पार्टी का फेस्बुक के काउँ वो इंडिया के बाहर से चलता है अर्विन के दिवाजी काईगा उनके कुछ और साथ क्यों गएगा और पार्टी काईगा कहां से चलता है सर कतर से चल रहा है कराड़ा से चल रहा है लिटवानिया से चल रहा है और अमेरिका से चल रहा है अब ये सोचिए कि जिस पार्टी का और जिस पार्टी के मुख्या का अकाउंट विदेशों में रह करके चल रहा हूँ और वो देश में किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री हो ये देश की आंकरिक सुरक्षा को कितना बड़ा ख़तरा है तब मुझे ये भी डाउंट हो रहा है कि जो एक लाखे 5554 करोन रुपे का कुछ हिसाब नहीं मिल रहा है बैलेंस सीट नहीं दे रहे हैं कहीं इन्हीं पैसों से आप भारत विरुदी ताक्तों को मजबूत तो नहीं कर रहे है क्योंकि दिरंगे का संवार्थ तो आपके नजर में किवर पोश्टर तक है पुरे देश ने समने डीपी बदली है प्रमुक लोगों ने अर्वित की जिवाजी नहीं बदली है यह रधा नहीं लगा दिये क्योंकि उसके पीछे एक ब्रश्टा चार है उसकी बात कभी और करेंगे क्या ये एक लाखे क्यावन हजार पांसो चोसट करोन रुपे है ऐसे ही आप विदेशी सक्कियों को मजबूत करने को दे रहे हैं इसलिए जब ये बात हो रही है कि ब्रश्टा चार और भाई भती जावाद एक बड़ा खत्रा है चुनौती है देश के लिए तो आपको 2564 करोड रुपे क्या आप बेवोग कर दिये कि खा गए या कहां गए यह दिली की जनता काया आप से सीधा सवाल है जो मैं आज आपके सामने रखेंगा थेंक्यू बहुत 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 करने वाले है कि अधियों अधियर करने के बादे शुरू है कल ते यह पुरी तरस्ते हम लोग पुरिये के आएगे क्योंकि यह सवाल पर किसी को छोड़ा जाना दिली का बहुत बड़ा कि कि अधियों तो प्रशन हो दो जब दिली बसाने का काम याने कर दादे देखिये ये जो मुद्दा है यह जिनों ने ऐसा ट्वीट किया है क्या हुआ है कहिल क्या है कि हुआ हो अभी आपने करने फिन कि यह कर दिया है इसमें गॉवंवेंट ओप जिली ने ऐसा कुछ प्रोपॉँष किया है आप स्वेन जाईएगा ग्रेय मंत्राले के उसमें तो एक ट्वीक है ग्रेय मंत्राले का जो आपको पढ़ना चाहता हूँ गौवर्मेंट अब दिल्ली प्रोपोस्ट टुशिट रोहिंग्यास पर यू लोकेशन कि मेंचे हैं जरेक्टेड दजीन सीटीट इंसे ओडेट रोहिंग्यास इलीगल फॉर्नर्स विल कंटिन्यू एट प्रजेंट लोकेशन एजमेंचे हैं जर्डी टेकन अप्टर मैटर अब देर्टी इंपोर्टेशन विट एक प्रस्ताव है दिल्ली गौवर्मेंट का और यह मेंचे ने ग्लियर कर दिया है जर्ट सब्सक्राइब के लिए वह फुद को ऐसे प्रजेक्ट करेंगी प्राइम मिनिस्ट अरेंद मोदी वर्सेजिन क्या कहेंगे आजू फिर से उन्हों पूरा प्राइंग दिखिए यह सब का अपना हर्म नेता सा अपना रिकार है देश में बन्रवी सैसे नेता है जो तरह की कोशिश कर रहे हैं उससे अब कोई परक नहीं पड़ता है हम तो हमारा फरक यह पड़ता है कि कुछ रों रंग बदलके और दिखाने को कुछ और है और खाने को कुछ और है उसका मैं आपके सामनी जो आप जो ने कुलासा किया उसका जबाब चाहता हूं वो दुनिया के सारे पुष्ट की तैयारी करें हमें उससे तुमत करें जी आपने बोला तिरंगे का केजी वाल जी ने सम्मान नहीं किया लेकिन राश्च्टरम से बख संग के बेलोग पे इसे भी तिरंगा नहीं लगाता है लिए लिए हमारे द परकार ने निवेदन किया था कि 13-15 अगस्त को सके कंपोनी दीवी प्रदल के रखें और आपको जानकाली होनी चाहिए कि आरे से ने पर दीवी प्रदल दीजे रहें मैंने कहा आपका बहुत अच्छा सवाल है रापिछर जी मैं कहा कि जैसे में फीचे दो केसे में हमें लोग का इउप्तम हो देने भी हमारी बात को माना और इसकुल गोटाने में भी रिपोट मागी करोड के दिल्ली से हुई लूट को हम आगे बढ़ा जानकाली करें बता दुन जो केसे वालेंशीन वाला इसके अधिया सुनौई 30 सितंबर की है बहुत ज्यादा जाए जी एक सो तीस करोड भारतियों में बहुत ज्यादा घुस्सा है यह यह बात भी जो है केजरी वालने क देशों के साथ में तुल्ला की यह तमाम देश हमारे से देश इनकी आजाद रहें बाद में हुए लेकिन आज से हम से काफी आगे तो आप यह इस गुस्से पर अपना क्या अब है अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें सेर करें कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार